Hi, I am Aryan. आइए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज हम सीखने जा रहे हैं नाउन। नाउन्स क्या है, संज्ञा किसे कहते हैं। किसी व्यक्ति, जगह, जानवर, वस्तु, भाव या विचार के नाम को संज्ञा कहते हैं। A noun is the name of a person, place, animal, thing और क्वालिटी is called noun. इसे ही नाउन कहा जाता है। पर्सन्स में आपका आता है Sumit, Riya, doctor, teacher, Mahatma Gandhi. Place जगह, any types of place, maybe it bank, it's a school, Delhi, Bihar, Kolkata, town, city, village, all that places. Animals, horse, lion, cheetah, tiger, dog, cat. Things, car, bus, pen, copy, chair, clock, lamp, glass. And qualities, patience, beauty, bravery, cleverness. And feelings और idea, happiness, truth, honesty, friendship, goodness. अब देख लेते हैं नाउन के कितने प्रकार हैं, संज्ञा के कितने प्रकार हैं। Types of noun. Proper noun व्यक्तिवाचक संज्ञा, सेकंड है कॉमन नाउन जातिवाचक संज्ञा, थर्ड है कलेक्टिव नाउन समूहवाचक संज्ञा, फोर्थ है मटेरियल नाउन द्रव्यवाचक संज्ञा, फिफ्थ है एब्स्ट्रैक्ट नाउन भाववाचक संज्ञा। संज्ञा के पांच प्रकार होते हैं। काउंट यानी गिनती के आधार पर दो और प्रकार होते हैं, जिसमें आता है काउंटेबल नाउन और अनकाउंटेबल नाउन। तो संज्ञा कितने प्रकार है? मेनली फाइव टाइप्स है, प्रॉपर, कॉमन, कलेक्टिव, मटेरियल और एब्स्ट्रैक्ट। कुछ नाउन के एग्जाम्पल देख लेते हैं। The Ganga is a holy river. Ganga एक पवित्र नदी है। यहाँ देखिए गंगा एक पवित्र नदी है, गंगा और रिवर दोनों ही नाउन यानी नाम है। एक और सेंटेंस देख लेते हैं। The dog is a faithful animal. यहाँ कुत्ता और एनिमल ये दोनों भी आपका नाउन है। Delhi is the capital of India. यहाँ देखिए दिल्ली भारत की राजधानी है। दिल्ली और इंडिया ये दोनों भी आपका यहाँ नाउन है। Rohit is a good boy. यहाँ देखिए रोहित और बॉय ये भी नाउन है। ठीक है, जितने रेड कलर के हैं सभी नाउन है।
अब नाउन के प्रकार देख लेते हैं। Types of noun. First is common noun. Common nouns are the common and general names given to persons, animals, places or things of the same kind. जातिवाचक संज्ञा वह संज्ञा है जिसमें व्यक्ति, वस्तु, स्थान के पूरे वर्ग का बोध हो, उसे ही जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। Example boys, tree, river, city. मैं एक डॉक्टर हूँ। I am a doctor. यहाँ डॉक्टर से पता चल रहा है वो एक जाति है, ठीक है। डॉक्टर किस चीज़ का वो पता नहीं चल रहा है, तो यहाँ क्या है, डॉक्टर क्या है, जातिवाचक संज्ञा है। बच्चा फल खा रहा है। यहाँ देखिए फ्रूट और बच्चा दोनों ही जातिवाचक संज्ञा है। The child is eating fruit. लड़के खेल रहे हैं। The boys are playing. यहाँ बॉयज लड़के कॉमन नाउन है। This is my beautiful village. यहाँ विलेज भी कॉमन नाउन है या मेरा सुंदर गांव है। He is a teacher. वह एक शिक्षक है। यह टीचर भी कॉमन नाउन है। कॉमन नाउन मतलब जनरल नेम। अब कौन सा सब्जेक्ट का टीचर है या फिर लड़का खेल रहा है, कौन लड़का है, गांव में है, कौन सा गांव है, वो सभी प्रॉपर में आ जाएगा। General name means common noun. Number two है प्रॉपर नाउन, व्यक्तिवाचक संज्ञा। Proper nouns are the special names of particular persons, animals, places और things like Rohan, Patna, Seema, India. मतलब प्रॉपर नाउन जिसमें आपको स्पेशल नाम पता चल जाता है, जैसे कि आपका रोहन। किसी खास व्यक्ति, जगह, वस्तु, दिन, महीना, साल, त्यौहार, नदी, झरना, पर्वत, खाड़ी आदि के नाम को प्रॉपर नाउन कहते हैं। Examples name of a person, प्रत्येक व्यक्ति का नाम, नेम ऑफ प्लेसेस, जगह का नाम, नेम ऑफ एनिमल्स, जानवरों का नाम, नेम ऑफ थिंग्स, वस्तुओं का नाम, नेम ऑफ लैंग्वेज, भाषाओं का नाम, नेम ऑफ डेज, दिनों का नाम, name of months, name of special days, name of festival, ये सभी प्रॉपर नाउन में आते हैं। जैसे कि Rahul is watching TV, Rahul TV देख रहा है। यहाँ प्रॉपर नाउन क्या है, Rahul. He went to Delhi, वह दिल्ली गया। दिल्ली क्या है, तो प्रॉपर नाउन है।
Ashoka was a great king. Ashoka एक महान राजा था। यहाँ अशोका प्रॉपर नाउन है। English English is the most widely spoken language. अंग्रेजी सबसे व्यापक रूप से बोले जाने वाली भाषा है। या इंग्लिश क्या है? प्रॉपर नाउन है। I live in Kolkata, मैं कोलकाता में रहता हूँ। यहाँ कोलकाता क्या है? प्रॉपर नाउन है। मुंबई बहुत ही बड़ा शहर है। Mumbai is a very big city. Mumbai भी प्रॉपर नाउन है। Differences between common nouns and proper nouns. He is a boy. His name is Vijay. Both boy and Vijay are noun. When we say boy, it can be any boy. However, when we say Vijay, we talk about one particular boy. So boy is a common noun while Vijay is a proper noun. यहाँ देखिए, वह एक लड़का है, he is a boy. लड़का से पता चल रहा है कि वह कोई भी लड़का हो सकता है, बस उसका नाम क्या है? विजय है। विजय से पता चल रहा है, पार्टिकुलर पता चल जा रहा है विजय है। तो विजय कहाँ जाएगा? विजय होगा आपका प्रॉपर, और कॉमन क्या हो जाएगा? Boy. Next one is collective noun. A collective noun is the noun given to a group or collection of a persons, place, animal or things of the same kind. संज्ञा से समूह का बोध हो उसे समूहवाचक संज्ञा यानी कलेक्टिव नाउन कहते हैं। जैसे कि जैसे कि army of soldier, army, bunch of key, bunch. ये आर्मी बंच क्या है? कलेक्टिव है, कलेक्शन को बोला जाता है, ठीक है, ग्रुप को कहा जाता है। कुछ और example, a class of students, class एक ग्रुप है, वो भी आपका कलेक्टिव नाउन में आ जाता है। A pride of lion, a team of player, a herd of deer, a bunch of key. इस नाउन से ग्रुप का पता चलता है, वही आपका कलेक्टिव नाउन है। कुछ एग्जाम्पल, भारतीय टीम ने अच्छा खेला, इंडिया टीम प्लेड वेल। मैं क्लास फोर में पढ़ता हूँ, I read in class four, team class. भारतीय सेना ने युद्ध जीत लिया, Indian army won the battle. मैंने अंगूर का एक गुच्छा देखा, I saw a bunch of grapes. Bunch, army, class, ये सभी क्या है? ग्रुप को दर्शाता है जो कलेक्टिव नाउन में आते हैं। Number four, material noun. A material noun names the matter or substance of which things are made. वे सभी वस्तुएं, चीज़ें जिनसे कोई दूसरी चीज़ बनाई जा सके उसे मटेरियल नाउन कहते हैं। Example gold, copper, cement, wood etc. कुछ सेंटेंसेस। सोना एक मूल्यवान धातु है। Gold is a precious metal. कोयला काला है। Coal is black. मुझे पानी चाहिए। I need water. हमें पेड़ों से लकड़ियाँ मिलती है। We get wood from the trees. पत्थर बहुत ही मजबूत है। The stone is very strong. इसमें सभी मैटर है, मटेरियल है, जिससे कुछ सामान बनाई जा सके। और लास्ट अंतिम है एब्स्ट्रैक्ट नाउन, भाववाचक संज्ञा। An abstract noun is the name of a quality, feeling, an action or a state. It has no material body. वह नाउन जिसे देख और छू नहीं सकते, महसूस कर सकते हैं, यानी भाव होना, फील महसूस होना। एब्स्ट्रैक्ट नाउन मतलब भाववाचक संज्ञा। जिस नाउन से गुण, भाव या अवस्था का बोध हो उसे एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहते हैं। Example poverty, love, honesty, beauty, justice, loyalty, courage, honesty. अब कोई साहस, जो वर्ड करेज है उसको तो छू नहीं सकते ना, कोई मटेरियल बॉडी बॉडी नहीं है, बस महसूस कर सकते हैं, इसीलिए इसे भाववाचक संज्ञा कहा जाता है। कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। Laugh is the best medicine, हंसना सबसे अच्छा दवा है। Honesty is the best policy, ईमानदारी सर्वोच्च नीति है। मैं हमेशा सच बोलता हूँ। I always speak the truth. Poverty is a curse, गरीबी एक अभिशाप है। कुछ एग्जाम्पल्स और देख लेते हैं। Bravery, kindness, greatness, truth, beauty, freedom, arrival, laughter, decision, childhood, ownership, friendship. ये सभी क्या है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। गिनती के आधार पर नाउन के दो प्रकार होते हैं, काउंटेबल नाउन गणनीय संज्ञा। ऐसे नाउन जिसको गिना जा सके उसे काउंटेबल नाउन कहते हैं। वे सभी नाउन काउंटेबल नाउन में प्रॉपर, कॉमन और कलेक्टिव तीनों प्रकार आ जाते हैं। जैसे बॉय, काउ, कंट्री, टेबल, ये सभी क्या है? काउंटेबल नाउन है। अनकाउंटेबल नाउन ऐसा नाउन जिसे गिना नहीं जा सके, अगणनीय संज्ञा, जिसमें आपका मटेरियल और एब्स्ट्रैक्ट दोनों आते हैं। एब्स्ट्रैक्ट में आता है आपका भाव, भाव में आ जाता है करेज आपका आ जाता है, ये साहस वगैरह, ब्यूटी, ब्रेवरी, ये सभी को गिना नहीं जा सकता। मटेरियल नाउन द्रव्यवाचक संज्ञा, जैसे कि आपका हो जाता है मिल्क, वाटर, सैंड, इन सबों को भी नहीं गिना जा सकता है। तो आज हम लोगों ने नाउन कंप्लीट सीख लिया।
यहाँ कुछ नाउन के एग्जाम्पल है। Common noun country, proper noun India, common noun river, proper noun Ganga, common noun fruit, proper noun mango, common noun bird, proper noun peacock, common noun month, proper noun January, common noun boy, proper noun Chandrama. तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं, लाइक it, subscribe it. मिलते हैं अगले वीडियो में।